Hello friends, study with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। आज हम जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो पढ़ेंगे राजा राम मोहन राय के विषय में और ब्रह्म समाज की स्थापना के विषय में आज का टॉपिक हमारा रहेगा। प्रीलिम्स और मेंस दोनों दृष्टिकोण से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एक क्वेश्चन पे आप विचार करें, एक क्वेश्चन पूछा गया है पिछले एग्जाम में और आगे भी इससे मिलते जुलते क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जैसे कि राजा राम मोहन राय जो है भारत में समाज सुधार एवं धार्मिक सुधार के अग्रदूत कहे जाते हैं। इस कथन की पुष्टि के लिए आपको 100 शब्दों में या 200 शब्दों में लिखने को दिया जा सकता है कि राजा राम मोहन राय को भारतीय समाज सुधार का अग्रदूत कहा जाता है, इसकी समीक्षा कीजिए। या फिर भारत में ब्रह्म समाज की जो समाज एवं धर्म सुधार के लिए जो योगदान है उन पे प्रकाश डालिए। या फिर आपको पूरा एक विस्तृत क्वेश्चन दिया जा सकता है कि जो समाज एवं धर्म के सुधार के लिए विभिन्न संस्थाएं स्थापित की गई उनकी क्या भूमिका रही है इस आंदोलन में। तो इस प्रकार से एक विस्तृत क्वेश्चन भी दिया जा सकता है। तो यहां पर आज जो हम चर्चा करने वाले हैं वो राजा राम मोहन राय के विषय में चर्चा करेंगे और उनकी सब जो संस्थाएं हैं और जो भी उन्होंने किया अपने जीवन में भारतीय समाज एवं धर्म के सुधार के लिए, उन सब पे डिस्कस करेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा राजा राम मोहन राय। तो अगर हम बात करें आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय, इनके विषय में हम चर्चा करेंगे और क्या-क्या चीजें पढ़ेंगे। इनके हम जीवन के विषय में पढ़ेंगे। जब भी कोई महान व्यक्तित्व के विषय में हम चर्चा करते हैं तो उसके जीवन से संबंधित कुछ घटनाओं पर भी प्रश्न जो है वो बनते हैं, ताकि आपको अपने महान विभूतियों के विषय में जानकारी होनी चाहिए। इनके जीवन पे हम चर्चा करेंगे। इसके बाद कुछ हम उपनाम पे चर्चा करेंगे, उपनाम और उपाधियां। राजा राम मोहन राय को बहुत से उपनामों से जाना जाता है और एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही पसंदीदा टॉपिक भी रहा है एग्जामिनर्स का कि इनके उपनाम और उपाधियों के विषय में क्वेश्चन पूछे ही जाते रहते हैं। तो उपनाम और उपाधियां इनको जो दी गई उनके विषय में चर्चा करेंगे। उसके बाद हम इनकी जो चर्चा करेंगे विचारधारा। अगर आप मेंस के दृष्टिकोण से क्वेश्चंस लिखने जा रहे हैं या फिर प्रीलिम्स के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो आजकल बदले हुए दृष्टिकोण से आते हैं, उसमें किसी भी महान व्यक्तित्व या किसी भी संस्था का जो प्रमुख जो विचारधारा होती है उसकी, उसे पकड़ने की जरूरत है, तभी आप उस क्वेश्चन को सॉर्ट आउट कर सकेंगे। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए हम इनकी विचारधारा पर चर्चा करेंगे, किन चीजों का समर्थन करते थे, किन चीजों का विरोध करते थे। इसके बाद इनका बहुत बड़ा योगदान जो है वो प्रकाशन में भी रहा है। प्रकाशन में हम इनके पत्र पत्रिकाओं पर चर्चा करेंगे। पत्र पत्रिकाएं, कौन से पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन किया या फिर पुस्तकों का जो है इनके कौन कौन सी पुस्तकें जो हैं, पत्र पत्रिकाएं एवं पुस्तकें, इस पे चर्चा करेंगे। और इसके बाद इनकी हम संस्थाओं पर चर्चा करेंगे, संस्थाएं या फिर आप इसे स्थापनाएं लिख सकते हैं, कौन कौन से संस्थाओं की स्थापना की और उनके क्या उद्देश्य रहे थे। राजा राम मोहन राय ने बहुत सारी जो है सामाजिक एवं धार्मिक जो विकास के लिए, उन्नति के लिए अनेक संस्थाओं की भी स्थापना की थी, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। और उसके बाद हम इनकी यूरोप यात्रा की चर्चा करेंगे। यूरोप यात्रा भी इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक रहेगा, क्योंकि इनको कहा जाता है कि समुद्र पार करके यूरोप जाने वाले प्रथम व्यक्ति थे, ऐसा इनको कहा भी जाता है। क्वेश्चन भी इस टॉपिक पे पूछा गया है, तो यूरोप यात्रा के विषय में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले चलिए हम जीवन पे बात करते हैं। जीवन के संबंध में हम बहुत सारी चीजों को न पढ़ करके कुछ खास चीजों पे हम बात करेंगे। सबसे पहला हमारा टॉपिक रहेगा इनका जीवन। जीवन परिचय में इनको जन्म एवं मृत्यु से संबंधित चीजें आपको याद रखनी है, जो क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। जन्म, इनकी तारीख जो है वो 22 मई 1772, 22 मई 1772 में इनका जन्म हुआ था और स्थान जो है वो पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल में हुगली, हुगली जिला है, हुगली नदी भी है, वहां पे राधा नगर नाम का गांव था, राधा नगर गांव, यहां पर इनका जन्म होता है। और जन्म से संबंधित जो है क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, खास करके इनके जन्म का वर्ष भी कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है, स्थान भी पूछा गया है। लेकिन बहुत महत्वपूर्ण इनके मृत्यु से संबंधित कुछ घटनाएं हैं, उन पे भी आपको जानना चाहिए जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं। मृत्यु इनकी जो है 27 सितंबर 1833 को हुई थी और ये स्थान है ब्रिस्टल, ब्रिस्टल जो इंग्लैंड में है, इंग्लैंड, ब्रिस्टल इंग्लैंड में स्थान है और वहीं पे इनकी कब्र भी बनी हुई है। क्वेश्चन पूछा गया, इसीलिए आप इसको नोट डाउन करेंगे कि राजा राम मोहन राय की कब्र कहाँ है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो उनकी कब्र जो है वो ब्रिस्टल नाम के स्थान पे है जो इंग्लैंड में है और वहीं पे इनकी कब्र भी है। और ब्रिस्टल में इनकी एक लगभग दो मंजिल ऊंची एक काले पत्थर की बनी हुई मूर्ति भी वहां पे लगी हुई है। ये भी प्रश्न कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि राजा राम मोहन राय की कब्र और मूर्ति के विषय में। तो ये ब्रिस्टल इंग्लैंड, क्योंकि अक्सर जो है यहाँ पे स्टूडेंट्स ये कंफ्यूजन में रहते हैं कि इनकी कब्र जो है किसी भारत के स्थान पे टिक करने की कोशिश करेंगे इंग्लैंड को, नहीं टिक करेंगे। तो ब्रिस्टल इंग्लैंड में इनकी कब्र है, वहीं पे इनकी मूर्ति भी लगी हुई है, क्योंकि राजा राम मोहन राय के विचारों से न केवल भारतीय बल्कि यूरोप के भी बुद्धिजीवी वर्ग जो थे वो प्रभावित थे। अभी हम इस क्लास में चर्चा करेंगे कि इनकी विचारधारा किस प्रकार की थी जिससे भारत के लोग ही लाभान्वित नहीं हुए, विश्व के अनेक विचारक भी इनके लेखों को, इनकी पत्र पत्रिकाएं, पुस्तकों को भी जब पढ़ते थे तो वो ये समझते थे कि किसी बहुत बड़े बुद्धिजीवी यूरोपीय ने ये पुस्तकें लिखी हैं, ना कि भारतीय को वो समझते थे। बाद में जब उन्हें पता चलता था कि ये एक भारतीय के द्वारा लिखी गई हैं तो वो बहुत आश्चर्यचकित होते थे, क्योंकि इस प्रकार की आधुनिक विचारधारा भारत में लाने वाले ये व्यक्ति थे, इसलिए इनको बहुत सारे उपनामों से, बहुत सी उपाधियों से इनको नवाजा गया है। तो इसमें हम देख लेते हैं इनकी उपाधियां एवं उपनाम। इनके उपनाम क्या क्या हैं, कौन कौन से नाम जो है इनको भारत में सम्मान के दृष्टिकोण से दिए गए और कौन कौन सी इनको उपाधियां दी गई। इन पे जो है क्वेश्चंस बहुत से वनडे एग्जाम में और आईएएस और PCS के एग्जाम में भी विकल्पों में ये उपनाम दिए जाते रहे हैं। तो यहां पर जो पहली हम बात करेंगे, सबसे पहले तो हम राजा, जो इनकी उपाधि है, ये कहीं के राजा नहीं थे, जो लिखा जाता है राजा राम मोहन राय, तो राजा इनकी एक उपाधि है। ये क्या है? ये उपाधि है और ये उपाधि इनको 1831 में दी गई थी और 1831 में ये मुगल सम्राट अकबर द्वितीय, अकबर सेकंड या अकबर द्वितीय के द्वारा दी गई थी। यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है, पूछा गया भी है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि कब दी गई थी, किसके द्वारा दी गई थी। तो यह भी हम चर्चा भी करेंगे क्यों, कैसे हुआ था ये। आप यहां पे नोट करें, राजा की उपाधि जो है वो अकबर द्वितीय, जो उसमें भारत के मुगल सम्राट थे, उनके द्वारा जो है 1831 में ये राजा की उपाधि दी गई थी। दूसरा, जब हम बात करते हैं कि ये जो है समाज एवं धर्म के सुधार के लिए बहुत सारे काम भारत में शुरू किए और ये ऐसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने खुले तौर से जो है समाज सुधार की बात को बहुत ही सशक्त तरीके से, सिर्फ मौखिक तरीके से नहीं, लिखित तरीके से और तमाम सारे क्षेत्रों में कानूनी तौर से भी लागू कराने की कोशिश में ये नजर आते हैं। इसीलिए इनको भारत, आधुनिक भारत का जनक भी कहा जाता है। इनको क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत का जनक। भारत का जनक क्यों कहते हैं? क्योंकि जो भारत में आधुनिकता आई है वो माना जाता है कि प्रथम बार जो प्रयास करने वाला व्यक्ति था वो थे राजा राम मोहन राय, और उनकी वजह से ही भारत में आधुनिकता ने जन्म लिया। इसीलिए आधुनिक भारत के जनक या पिता, जैसा भी ऑप्शन आ जाए, पिता भी कहा जाता है। इनको और एक नाम से जाना जाता है, इनको कहा जाता है समाज एवं धर्म सुधार के अग्रदूत, या कह सकते हैं आप सामाजिक धार्मिक सुधार के अग्रदूत यानी आगे चलने वाले, सबसे पहल करने वाले अग्रदूत। अभी हमने बताया, क्वेश्चन भी आपको बताया, पूछा भी गया है आईआरएस में कि राजा राम मोहन राय सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के अग्रदूत हैं। इस टिप्पणी की विवेचना कीजिए या विश्लेषण कीजिए। तो आपको पूरा जब खाका आपका तैयार होगा, जब आप इनके पत्र पत्रिकाएं, संस्थाएं, इनकी यात्राएं, इनकी विचारधारा, हर चीज को पकड़ के बैठे होंगे, तभी आप इस तरह के विश्लेषणात्मक जो क्वेश्चन होंगे उनका उत्तर दे पाएंगे कि यह अग्रदूत हैं तो क्यों हैं। और ये सिर्फ सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के अग्रदूत नहीं हैं, इनको कहा गया कि ये पत्रकारिता के भी अग्रदूत हैं। पत्रकारिता के अग्रदूत, भारत में पत्रकारिता लाने वाले ये प्रथम व्यक्ति हैं जिन्होंने पत्रकारिता को बहुत ज्यादा आगे फैलाया और ये पत्रकारिता यानी प्रकाशन जो है उसके लिए अंग्रेजों से संघर्ष भी किया, उसकी स्वतंत्रता के लिए, पत्रकारिता की स्वतंत्रता के लिए अंग्रेजों से ये भिड़े, तो इसलिए इनको पत्रकारिता का अग्रदूत भी कहा जाता है। और ऐसा माना जाता है कि भारत में राजा राम मोहन राय प्रथम आधुनिक व्यक्ति थे। इस प्रकार की बात को खुले मंच से कहने वाले, जिसकी वजह से इनके समाज से इनको निष्कासित भी कर दिया गया, इनके पिता से इनका बैर हो गया और इनको अपना घर भी छोड़ना पड़ा था इसी वजह से। तो यहां पर ये भारत के प्रथम आधुनिक पुरुष माने जाते हैं। ये हैं भारत के प्रथम आधुनिक पुरुष, क्योंकि यही पहले आधुनिक हुए तभी तो इन्होंने दूसरे को आधुनिक बनाने का प्रयास किया, तो इसीलिए इनको माना जाता है कि पहले आधुनिक पुरुष यही हैं, भारत के प्रथम आधुनिक पुरुष। और जैसे कि कहा जाता है कि सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के अग्रदूत हैं, तो इसमें आपको बंगाल शब्द लगा करके भी दिया जा सकता है कि बंगाल में सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के अग्रदूत कौन हैं, तो वो भी राजा राम मोहन राय, क्योंकि राजा राम मोहन राय बंगाल से संबंधित थे और इन्होंने जो भी काम किए उनकी शुरुआत जो है वो बंगाल से ही हुई। तो क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि भारत में जो सामाजिक एवं धार्मिक सुधार आंदोलन प्रारंभ हुए वो कहाँ से प्रारंभ हुए, उनका जो प्रारंभ बिंदु है वो बंगाल से नजर आता है। तो बंगाल ही वो स्थान है जहां से राजा राम मोहन राय ने भारत में आधुनिकता के लिए जो है वो कार्य करना प्रारंभ किया और इनके इन सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के कार्यक्रमों, कार्यक्रमों के द्वारा भारत में राष्ट्रवाद का जन्म भी होता है, यानी भारतीय राष्ट्रवाद के जन्मदाता भी राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। तो यहाँ पे एक अगला पॉइंट इनका हो जाएगा भारतीय राष्ट्रवाद, के जनक माना जाता है कि इनके इन प्रयासों से ही भारत में राष्ट्रीयता की भावना ने जन्म लिया, तो राष्ट्रवाद के जनक भी इनको कहा जाता है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है इनको कहा गया है युगदूत, इनको कहा गया है युगदूत। और युगदूत के विषय में प्रश्न आ सकता है कि युगदूत की संज्ञा राजा राम मोहन राय को किसने दी थी, तो सुभाष चंद्र बोस ने इनको युगदूत कहा था। ये आप नोट कर लें, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस के द्वारा राजा राम मोहन राय को युगदूत कहा गया। तो ये सब बहुत सारी उपाधियां और जो नाम हैं वो राजा राम मोहन राय को दिए जाते हैं। आप ये बिल्कुल नोट कर लें और ये क्वेश्चंस बिल्कुल पूछे जाते हैं। तो इतने सारे नामों से आपको लग रहा होगा कि राजा राम मोहन राय कोई बहुत ही बड़ी शख्सियत रहे होंगे, तो निश्चित तौर से बहुत ही बड़ी शख्सियत थे, बहुत बड़े एक समाज सुधारक एवं धर्म सुधारक जो है ये जाने जाते हैं। तो इनकी विचारधारा क्या थी, हमने जीवन जाना, उपनाम उपाधियां डाली, तो कौन सी विचारधारा ऐसी थी जो इतने सारे जो है इनके साथ टाइटल लगाए जाते हैं। तो हम बात करेंगे इनकी विचारधारा पे, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। विचारधारा, ऐसा क्या ये सोचते थे, इनका विचार क्या था। तो जब किसी व्यक्ति की विचारधारा की बात की जाती है तो दो चीजों पे हमें फोकस करना होता है। एक चीज कि ये कौन सी चीजों के समर्थन में थे, यानी समर्थक थे, और कौन सी चीजों के विरोधी थे। यही हमारे क्वेश्चंस बनेंगे, इन्हीं पे हम आज पूरा क्लास भी पूरा इसी पे रहेगा कि कौन कौन सी चीजों का समर्थन किया, कौन कौन सी चीजों का विरोध किया, और उन्हीं वजहों से ये प्रकाशन और संस्थाएं इन्होंने बनाई। तो समर्थन की जब हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि समर्थन कौन कौन सी चीज का इन्होंने समर्थन किया था। समर्थन पे बात करें तो जितनी भी आप आधुनिकता की अच्छी बातें हैं वो आप यहां डालेंगे, जो चीजें पूछी जा सकती हैं वो आप देखें। एकेश्वरवाद, एकेश्वरवाद, एकेश्वरवाद के समर्थक थे। एकेश्वरवाद का मतलब यह है कि इन्होंने कहा कि ईश्वर एक है और इस चीज को ही इन्होंने माना। देखिए, राजा राम मोहन राय के विषय में आप सबसे पहले ये जान लीजिए, राजा राम मोहन राय एक बहुत ही शिक्षित व्यक्ति थे, बहुत ज्ञानी व्यक्ति थे, इनको कई भाषाओं का ज्ञान था। राजा राम मोहन राय को कई भाषाओं का ज्ञान था, ये बहुत भाषाएं जानते थे। देखिए, भाषा जो होती है वो ज्ञान का एक सोर्स होती है। कौन कौन सी भाषाएं जानते थे? ये जानते थे फारसी, फारसी भाषा जानते थे, अरबी जानते थे, अरबी भाषा, संस्कृत जानते थे, इन सब भाषाओं का ये ज्ञान रखते थे। हिब्रू भाषा, हिब्रू भाषा जानते थे, अंग्रेजी जानते थे, लैटिन जानते थे। लिस्ट कम पड़ जाएगी, जितनी भाषाएं आप सोच सकते हैं राजा राम मोहन राय उन सभी भाषाओं को सीख चुके थे। उन सभी भाषाओं को सीखने की वजह से इनका इस प्रकार कुल मिला के बारह भाषाएं जानते थे ये। कुछ भाषाओं के ये प्रकांड पंडित थे, बहुत सारी, जैसे अरबी, संस्कृत, फारसी, इनको अंग्रेजी, इन चीजों को बहुत अच्छी तरीके से समझते थे ये। और कुल मिला के बारह भाषाओं का ज्ञान राजा राम मोहन राय को था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कौन कौन सी भाषाएं वो जानते थे, कितनी भाषाएं जानते थे। तो जब ज्यादा भाषाओं का ज्ञान इनको हो गया तो इन्होंने हर एक धर्म, हर एक समाज की पुस्तकों को पढ़ना शुरू किया अपने जीवन में। हमने बताया कि आप इनके कुछ ऐसे कार्य थे जिनकी वजह से इनके घर में इनका विरोध हो गया। जैसे जब ये छोटी उम्र के ही थे तभी इन्होंने मूर्ति पूजा के विरोध में जो है काम करना शुरू कर दिया था। हम ये हम देखेंगे किस प्रकार से इन्होंने एक लेख लिख करके एक पुस्तक इन्होंने मूर्ति पूजा को खंडित कर दिया। अब चूंकि ये एक परिवार से थे जहां ये सीधे तौर से मूर्ति पूजा का विरोध कर रहे थे, तो समाज में इनके परिवार पे दबाव बढ़ने लगा कि आप अपने लड़के को समझाइए, इस प्रकार की बातें करता है। तो इनके पिताजी से भी इनका मनमुटाव हो गया और इनको घर छोड़ना पड़ा। तो यहाँ पे कुछ दिन तक ये जो है ईस्ट इंडिया कंपनी में दीवान के पद पर काम भी किए हैं। अगर हम बात करें तो ये 1803 से 1814 तक दीवान रहे हैं। किसके? जॉन डिग्बी के। जॉन डिग्बी यानी आप कह सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी के, ईस्ट इंडिया कंपनी में दीवान के पद पर जो है जॉन डिग्बी के दीवान थे ये, वहां पर काम भी इन्होंने किया है। लेकिन 1814 के बाद में इन्होंने वो कार्य छोड़ दिया और समाज सुधार में ये कूद पड़े थे बिल्कुल एक्टिव होकर के। तो इस प्रकार से इन्होंने हर एक धर्म, हर एक समाज की पुस्तकें पढ़ना शुरू कर दिया, क्योंकि इनकी भाषाएं, भाषाओं का ज्ञान बढ़ गया था। तो इन्होंने कुरान भी पढ़ ली, गीता भी पढ़ ली, बाइबल पढ़ ली और बहुत सारी पुस्तकों का इन्होंने अध्ययन किया, जिसकी वजह से इनके दिमाग में क्या आया, इनके दिमाग में निचोड़ आ गया समाज एवं धर्म का। और इन्होंने निष्कर्ष निकाला कि ईश्वर एक है और एकेश्वरवाद का इन्होंने समर्थन करना शुरू कर दिया। और इन्होंने समर्थन किया आत्मा की अमरता का। आत्मा की अमरता, इन्होंने कहा आत्मा जो है वो अमर है, आत्मा की अमरता का समर्थन किया। इन सब चीजों से इन्होंने निष्कर्ष निकाला कि जो स्त्रियों की दशा समाज में है वो खराब है। धर्म के हिसाब से जो विवेचनाएं की गई हैं लोगों के द्वारा, पुरोहितों के द्वारा, मौलवी के द्वारा, अन्य सब चीजों के द्वारा, स्त्रियों की दशा समाज में खराब है, इसलिए इन्होंने स्त्री सशक्तिकरण का समर्थन किया है। यानी इन्होंने स्त्री शिक्षा पर बल दिया, स्त्री शिक्षा का समर्थन किया। इन्होंने जो है विधवा विवाह का समर्थन किया, विधवा विवाह, इन्होंने कहा कि विधवाओं को भी जो है विवाह करने का अधिकार है और इन्होंने स्त्रियों के उत्तराधिकार का समर्थन किया, यानी स्त्री का उत्तराधिकार, पिता की संपत्ति में स्त्री का भी हक होना चाहिए, इस पे भी इन्होंने समर्थन किया। और अंतरजातीय विवाह, अंतरजातीय विवाह का समर्थन इन्होंने किया और सर्वधर्म संभाव, यानी सर्वधर्म का समर्थन, सभी धर्मों को जो है एक समान इन्होंने माना, इस चीज को इन्होंने समर्थित किया। इनका मानना था कि हर एक धर्म में जो अच्छी अच्छी चीजें हैं, अच्छी अच्छी बातें हैं, ज्ञान है, शिक्षाएं हैं, उनको हमें ग्रहण करना चाहिए और जो कुरीतियां हैं, जो बुराइयां हैं, उन्हें हमें त्याग देना चाहिए। किसी धर्म में जो है उन्होंने समर्थन नहीं किया, किसी धर्म का खुला विरोध नहीं किया। ऐसा नहीं उन्होंने किसी धर्म का ही समर्थन किया या किसी धर्म विशेष का विरोध किया। उन्होंने कहा हर एक समाज, हर एक धर्म में जो अच्छी चीजें हैं, जो हमें आधुनिक बनानी है, आधुनिक बनाती हैं। आधुनिक बनाने का मतलब है एक सभ्य इंसान, एक सभ्य समाज बनाती हैं। उन चीजों को हर एक धर्म से लिया जाना चाहिए और उनको जो है समर्थन इन्होंने दिया। वो अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक थे, ये अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक। ये भी अलग से क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछा गया है, बहुत ही पसंदीदा क्वेश्चन रहा है एग्जामिनर्स का कि किसने जो है अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन किया था भारत में। तो चाहे ब्रह्म समाज की बात की जाए, चाहे राजा राम मोहन राय की बात की जाए, दोनों सही हैं। इन्होंने आधुनिक शिक्षा, पाश्चात्य जो शिक्षा है उसको बढ़ावा दिया था और कहा था कि हमें ना तो अपनी प्राचीनता की अच्छी चीजों को छोड़ना चाहिए और हमें आधुनिकता में जो अच्छी चीजें आ रही हैं उनका भी त्याग नहीं करना चाहिए, वो भी हमें ग्रहण करनी चाहिए। यानी प्राचीनता को भी ये स्वीकार करते थे अच्छी चीजों को, और आधुनिक में भी जो अच्छी चीजें आ रही हैं वो भी स्वीकार करते थे। इसीलिए तो इनको आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है, क्योंकि यही तो होना चाहिए कि हमें अपने प्राचीन प्राचीन मूल्यों को भी नहीं छोड़ना चाहिए, जो अच्छी चीजें हैं, जो समय के अनुसार तर्कसंगत हैं, और आधुनिकता में जो नई चीजें आ रही हैं उनको भी हमें आत्मसात करना चाहिए। इसीलिए इनको एक और उपनाम दिया जाता है, इसमें आप एक नाम और जोड़ लें, इनको अतीत एवं वर्तमान या भविष्य के बीच का पुल भी कहा जाता है। भविष्य के बीच सेतु, पुल, इनको अतीत एवं भविष्य के बीच का सेतु भी कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने दोनों चीजों को स्वीकार किया था। अब हम बात करेंगे कि इन्होंने विरोध किस किस चीज का किया। ये तो इन्होंने समर्थन किया इन चीजों का, तो कुछ चीजों के ये विरोधी भी रहे होंगे, कुछ चीजों का इन्होंने विरोध भी किया होगा। तो विरोध में सभी सामाजिक एवं धार्मिक जो कुरीतियां हैं उनका इन्होंने विरोध किया था। तो मेन पॉइंट आपका यही हो जाएगा, सामाजिक कुरीतियों का विरोध, कुरीतियों का विरोध, इसी के लिए पूरा जीवन इन्होंने लगा दिया अपने हर एक कार्य में, चाहे वो इनका कोई प्रकाशन का कार्य हो, चाहे उनकी संस्थाएं हों, इन सब चीजों में उन्होंने अपनी जो बातें, ये सिर्फ लिखने के लिए बातें नहीं है, ये उनके कार्य में स्पष्ट रूप से, लिखित तौर से, कानूनी तौर से और उनकी विचारधारा में दिखाई पड़ती हैं, उनकी पुस्तकों में, पत्र पत्रिकाओं में, उनकी संस्थाओं में ये सारी चीजें दिखाई पड़ती हैं कि अगर कहा जा रहा है कि अंग्रेजी शिक्षा के समर्थक थे तो क्या कुछ ऐसे कार्य उन्होंने किए हैं जिससे ये बात प्रकट होती है? बिल्कुल, अंग्रेजी स्कूल उन्होंने हिंदू कॉलेज की स्थापना की, एंग्लो इंडियन स्कूल की स्थापना की, वैदिक वेदांत कॉलेज की उन्होंने स्थापना की। इस प्रकार से अंग्रेजी मैगजीन्स उन्होंने, ब्राह्मणिकल मैगजीन अभी चर्चा करेंगे, निकाली। तो स्पष्ट होता है, जैसे कि कहें कि क्या उन्होंने जो है केसरवाद का समर्थन किया, तो क्या कुछ किया था ऐसा? तो बिल्कुल कुछ पत्र पत्रिकाएं इन्होंने ऐसी चीजें निकाली जिनसे ये विचार निकल करके आते हैं। तो सामाजिक कुरीतियों के विरोधी थे, जैसे कि एग्जाम्पल तौर पे सती प्रथा, अगर सती प्रथा के तो बहुत प्रबल ये विरोधी थे और इनके प्रयासों से ही सती प्रथा के विरोध में कानून जो है लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा लाया गया था। अभी इस पे हम चर्चा भी करेंगे। सती प्रथा है जो है बाल विवाह, बाल विवाह के विरोध में इन्होंने बहुत से काम किए और इन्होंने जो है बहुविवाह, बहुविवाह के भी ये विरोधी थे, बहुविवाह और कन्या हत्या, कन्याओं की जो हत्या कर दी जाती थी इसके भी ये विरोधी थे। इस प्रकार से समाज में जितनी भी बुराइयां थीं, पर्दा प्रथा है, पर्दा प्रथा खास करके स्त्रियों के जो दशाएं थी उसमें बहुत सी चीजों की कुरीतियां फैली हुई थी समाज में स्त्रियों से संबंधित, उस पे भी इन्होंने बहुत कड़ा विरोध दर्ज किया है। छुआछूत, जाति प्रथा, जाति प्रथा, जाति प्रथा के तो विरोधी थे ही है, क्योंकि तभी तो इन्होंने अंतरजाति विवाह को भी जो है मान्यता प्रदान की है। स्त्री उत्तराधिकार को इन्होंने जो है समर्थन किया, क्योंकि यहाँ पर कन्या हत्या, बहुविवाह, सती प्रथा, इन सब चीजों का इन्होंने विरोध किया है। विधवा विवाह को इन्होंने यस कहा कि विधवाओं का विवाह होना चाहिए, इससे स्त्रियों की जो समाज में स्थिति है, शक्ति है, वो और ज्यादा मजबूत होती है। स्त्री शिक्षा का इन्होंने समर्थन किया और यहाँ पे इन्होंने सती प्रथा, बाल विवाह, कन्या हत्या, बहु विवाह का विरोध किया है, पर्दा प्रथा का विरोध किया, छुआछूत और जाति प्रथा का भी इन्होंने खुल करके विरोध किया है। और, और कौन-कौन सी चीजों का इन्होंने विरोध किया, तो ये तो बात हो गई सामाजिक कुरीतियों का विरोध किया इन्होंने। अब कुछ धर्म में भी कुरीतियां फैली हुई थी, उसका भी इन्होंने विरोध किया। तो धर्म में यानी धार्मिक, धार्मिक जो बुराइयां थी उनको भी इन्होंने विरोध किया है, उनका भी इन्होंने विरोध किया, धार्मिक बुराइयां। तो धार्मिक बुराइयों में जैसे कि मैं इधर मैं नोट किए देता हूं, धार्मिक बुराइयों में जो इन्होंने विरोध किया, तो जैसे कि इन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध किया, मूर्ति पूजा, मूर्ति पूजा का विरोध किया इन्होंने। क्वेश्चन स्पष्ट तौर से पूछा जा सकता है, मूर्ति पूजा का विरोध निम्नलिखित में से किसने किया था? सबसे पहले तो राजा राम मोहन राय ने किया था। और पुरोहितवाद, पुरोहितवाद क्या होता है? पुरोहितवाद जैसे कि हर एक धर्म होता है, यहां पर आप जैसे जाने कि कोई एक धर्म होता है, धर्म के नीचे जो होता है समाज होता है, यानी हम लोग होते हैं, जो जनता है वो होती है, और इसके बीच में एक व्यक्ति आ जाता है जिसको हम पुरोहित कह सकते हैं, एक मध्यस्थ है धर्म और हमारे बीच में एक पुरोहित या मौलवी या पादरी, हर एक धर्म में उसको अलग अलग नाम दिए जा सकते हैं। भारत में जैसे अनेक धर्म है तो पुरोहित है, इस्लाम में मौलवी आ सकता है और ईसाई में जैसे पादरी आ सकता है। इस प्रकार से बीच में एक व्यक्ति होता है जो हमको धर्म की कठिन चीजों को सीखने में, समझने में मदद करता है। लेकिन समय में आगे चल करके क्या हुआ, कुछ व्यक्ति ऐसे आ गए जो अपनी स्थिति का फायदा उठाने लगे, क्योंकि वो बीच में मीडिएटर थे, तो उन्होंने धर्म की गलत व्याख्या प्रस्तुत करना शुरू कर दिया, जिससे समाज में जो धर्म की मूल चीजें थी उनका स्वरूप बिगड़ गया और वो जो वास्तव में हमारे धर्मों में, कुरान में, वेद में, बाइबल में लिखा गया था उसका अर्थ ही बदल दिया उन्होंने। और जो आम जनता होती है वो हर एक व्यक्ति धर्म की प्राचीन पुस्तकों को पढ़ने की क्षमता नहीं रखता है और ना ही उनको समझने की जो है चेष्टा करता है। तो इस प्रकार से जो बीच के लोगों ने समाज को भ्रमित कर दिया, तो वो इस पुरोहितवाद के विरोधी थे। इन्होंने पुरोहितवाद का विरोध किया कि जैसा पुरोहित कह रहा है वैसा ही मान लेना अंधविश्वास करके, ऐसा उचित नहीं है। हमें खुद स्वयं भी जो है अपने धर्म की सच्चाई को समझना चाहिए, फिर उसे तर्क की कसौटी पर तौलना चाहिए और जो चीजें वर्तमान समय में सही लगती हैं वही चीजें अपनानी चाहिए, बाकी चीजों का परित्याग कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए। इसीलिए इनको अतीत एवं भविष्य के बीच का पुल भी कहा जाता है। तो पुरोहितवाद के विरोधी थे, मूर्ति पूजा के विरोधी थे और इन्होंने धर्म में जो आडंबर है, दिखावा है बहुत ज्यादा, आडंबर, अंधविश्वास, अंधविश्वास जो फैल गया है उसके विरोधी थे और पाखंड और कह सकते हैं कर्मकांड के विरोधी थे। ये कर्मकांड के विरोधी थे। मूर्ति पूजा कर्मकांड में ही तो आता है। कर्मकांड क्या होता है? देखिए, धर्म अगर कहता है मोक्ष प्राप्त करने के लिए, हर एक धर्म का उद्देश्य है कि आप अंतिम समय में शांति प्राप्त करें, मोक्ष प्राप्त करें।
किसी कोई उसको स्वर्ग कहता है, कोई उसको जन्नत कहता है, कोई मोक्ष कहता है, कोई निर्वाण कहता है। अलग अलग जो है संप्रदाय धर्म में अलग अलग उसको नाम विवेचना की गई है, वो सब हम पढ़ते हैं सिलेबस में। कर्मकांड क्या जाता है कि कुछ ऐसे कार्य बताए जाते हैं कि उन कार्यों के द्वारा आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं, तो उसमें बहुत सी बुराइयां भी बाद में व्याप्त हो गई, तो उसको कर्मकांड की संज्ञा दी गई कि आप एक बहुत बड़ा यज्ञ करिए तो ऐसा हो जाएगा, तो यज्ञ के मायने ही बदल दिए गए, तो वो कर्मकांड में आ जाता है। तो कर्मकांड के विरोधी थे। तो इस प्रकार से कौन कौन सी चीजों में ये समर्थन करते थे, कौन कौन सी चीजों का ये विरोध करते थे, ये इनकी विचारधारा है। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम बात करते हैं इनके प्रकाशन पत्र एवं पत्रिकाओं से। तो अगली हम बात करेंगे इनके पत्र पत्रिकाएं पुस्तकें, यानी इनकी पत्र पत्रिकाएं और पुस्तकें, क्योंकि इन्हों के इन्हीं के माध्यम से समाज में इन्होंने अपनी बात को पहुंचाया और जो भी चीज इनकी विचारधारा थी वो समाज में इन्हीं के चीजों के द्वारा जो है प्रवाहित हुई। तो इस पे चर्चा करना आवश्यक है। तो सबसे पहला जो इनका प्रयास है वो 1809 में है और 1809 में इन्होंने एक जो है रचना की, तुहफात उल मुवाहिद्दीन, तुहफात उल मुवाहिद्दीन, मुवाहिद्दीन, ये सबसे पहली इनकी रचना है। तुहफात उल मुवाहिद्दीन जो सबसे पहला इनका लेख है, उसमें जो है इन्होंने मूर्ति पूजा का खंडन किया था। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि मूर्ति पूजा के खंडन के संबंध में राजा राम मोहन राय की रचना कौन सी थी? तुहफात उल मुवाहिद्दीन। इसमें इन्होंने क्या किया? मूर्ति पूजा का खंडन, मूर्ति पूजा का खंडन इसमें किया गया था और यह फारसी में थी। इसकी भाषा क्या थी? फारसी। फारसी भाषा में इन्होंने सबसे पहले यह रचना की। और तुहफात उल मुवाहिद्दीन का जो मतलब होता है, इसका जो अर्थ होता है, इसका मतलब होता है एकेश्वरवादियों को उपहार। इसका मतलब होता है एकेश्वरवादियों को उपहार। यानी यह पुस्तक जो है वो एकेश्वरवादियों के लिए लिखी गई थी कि जो लोग एक ईश्वर में विश्वास करते हैं। इसका अर्थ ही यही होता है तुहफात उल मुवाहिद्दीन, फारसी में है, भाषा भी पूछी जाती है। दूसरी जो इनकी रचना दिखाई पड़ती है इसके बाद में 1820 में, 1820 में इन्होंने ईसाई धर्म से संबंधित एक पुस्तक लिखी थी, प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस। ये पुस्तक है precepts of Jesus, the guide, the guide to peace, to the peace and heaven. इसका मतलब है ईसा के नीति वचन। इसका अर्थ है ईसा के नीति वचन, नीति वचन अर्थात शांति एवं स्वर्ग का मार्ग, शांति एवं स्वर्ग का मार्ग, ये जो है 1820 में इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी, क्योंकि ये हर एक धर्म को जो है पढ़ रहे थे बहुत डीपली, उसका अध्ययन कर रहे थे। तो इन्होंने देखिए तुहफातुल मुवाहिदीन में मूर्ति पूजा का खंडन किया और प्रीसेप्ट्स ऑफ जीसस में इन्होंने ईसा के नीति वचन लिखे और इसमें इन्होंने जो ईसाई मिशनरी होते थे उनके जो प्रोपेगेंडा था, उनका जो आडंबर था, उसका भी खंडन किया। तो ईसाई मिशनरी, जो भी ईसाई मिशनरी होते थे उनके आडंबर का विरोध किया था, आडंबर का विरोध, उनके आडंबर का विरोध किया। और उन्होंने बताया कि बाइबल में जो ईसा के नीति वचन हैं, जो मुख्य बातें हैं, मूल बातें हैं, उनको ये स्पष्ट तौर से उनका अर्थ लेकर के आए और आडंबर का इन्होंने विरोध किया। और इसका प्रकाशन जो है जॉन डिग्बी, जिनके ये दीवान थे पहले, जॉन डिग्बी, जॉन डिग्बी के सहयोग से इसका प्रकाशन हुआ था। सहयोग से इस पुस्तक का प्रकाशन किया गया लंदन में, यानी इंग्लैंड में। इंग्लैंड में इसका प्रकाशन जो है 1823 में करवाया गया था। और यह पुस्तक बहुत चर्चित हुई इंग्लैंड में, क्योंकि इसमें जो है जो ईसाई मिशनरियों के द्वारा आडंबर फैलाया जा रहा था उसका विरोध किया गया था और ईसा के जो नीति वचन है शांति एवं स्वर्ग के मार्ग के लिए, उनको बखूबी दर्शाया गया था। तो यह पुस्तक बहुत ज्यादा चर्चित रही थी। यहां तक कि इस पुस्तक के बाद में बहुत से लोगों ने यह समझा कि राजा राम मोहन राय जो हैं वो ईसाई धर्म अपनाना चाहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। वो हर एक धर्म की अच्छी चीजों को निकाल के ला रहे थे और जो कुरीतियां थी, जो बुराइयां थी, उनको दूर करने की कोशिश करते थे। लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि वो किसी एक धर्म का समर्थन करने लगे थे। लेकिन यहां पर लोगों को लगने लगता है कि जो है जो राजा राम मोहन राय हैं वो ईसाई धर्म की तरफ ज्यादा झुकाव दे रहे हैं। इसके बाद में जो है 1820 में ही इन्होंने एक अंग्रेजी में मैगजीन निकाली थी। 1820 में ही ब्राह्मणिकल मैगजीन, ब्राह्मणिकल पूछी जाती है, ब्राह्मणिकल मैगजीन खास करके ये पूछा जाता है ब्राह्मणिकल मैगजीन किसने निकाली थी और ये किस भाषा में थी, तो ये अंग्रेजी भाषा में थी। अंग्रेजी भाषा में, यानी अंग्रेजी के ये समर्थक थे, क्योंकि ये अंग्रेजी भाषा के समर्थक थे तो इन्होंने ब्राह्मणिकल मैगजीन जो है वो अंग्रेजी में निकाली। यहां पर तोहफातुल मुवाहिदीन को हमने देखा था, फारसी में लिखा था। और इसके बाद जो बहुत एक चर्चित इनकी पत्रिका थी, 1822 में इन्होंने संपादन का कार्य लिया। संपादन इन्होंने किया संवाद कौमुदी का, संवाद कौमुदी, ये इनकी बहुत ही चर्चित, बहुत ज्यादा फेमस एक पत्रिका थी जिसका संपादन का कार्य जो है वो राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया, जो कि एक बंगाली, यानी बांग्ला भाषा में एक साप्ताहिक पत्र था। साप्ताहिक, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो संवाद कौमुदी था वो दैनिक था, साप्ताहिक था या जो भी है, तो ये साप्ताहिक जो है एक पत्र था जो बंगाली भाषा में था। और इस समय एक घटना हुई थी। इस समय क्या हुआ था कि जो राजा राम मोहन राय हैं उनके भाई थे, इनके भाई यानी राजा राम मोहन राय के भाई थे जगमोहन, और उनकी मृत्यु हो गई थी, जगमोहन की मृत्यु हो जाती है। और फिर जो है इनकी पत्नी जो थी अलका मंजरी, अलका मंजरी इनकी पत्नी का नाम था, यानी राजा राम मोहन राय की ये भाभी थी। इनको जो है सती होना पड़ा, सती होना पड़ा, भले ही इन्होंने विरोध किया लेकिन इनको सती होना पड़ा। और इस चीज ने, वैसे भी राजा राम मोहन राय सती प्रथा के प्रबल विरोधी थे, और इनके ही घर में जब इस प्रकार की एक घटना हो गई, ये कहीं बाहर गए थे, उसी बीच में ये जो है एक कार्य हो जाता है जिससे इनको बहुत जो है आत्मघात हुआ और इन्होंने जो है संवाद कौमुदी के माध्यम से बहुत ज्यादा विरोध जो है सती प्रथा का किया। तो संवाद कौमुदी में क्या होता था? संवाद कौमुदी में खास करके सामाजिक बुराइयों का विरोध होता था, सामाजिक बुराइयों का विरोध करते थे इसमें राजा राम मोहन राय अपने संपादन के द्वारा। खास करके आप लिखेंगे सती प्रथा, अगर पूछा है, सभी सामाजिक बुराइयों का विरोध किया जाता था, बाल विवाह, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, कन्या हत्या, अनेक जितनी बुराइयां भी विचारधारा में हमने बात की थी और जो अच्छी चीजें थी उनका समर्थन किया जाता था। तो यहाँ पे सती प्रथा को स्पेशली आप लिखेंगे। और इन्हीं के प्रयासों के द्वारा, यानी अपनी इस मैगजीन में लिखे गए लेखों के द्वारा इन्होंने समाज में एक ऐसा वर्ग तैयार किया जो इनकी बातों को मानता था, और इससे जो है बंगाल में सरकार को सहूलियत हुई सती के खिलाफ एक्ट बनाने में। क्योंकि जब किसी भी धर्म या समाज के किसी रिवाज के विपक्ष में कोई एक्ट बनाना होता है, कोई कानून बनाना होता है, तो उस समाज में उसके लिए सकारात्मक स्थितियां होना आवश्यक है, नहीं तो सरकार का बहुत बड़ा विरोध हो जाएगा। तो यहां पर सती के खिलाफ एक्ट बनना था, तो राजा राम मोहन राय के द्वारा समाज में एक सकारात्मक दृष्टिकोण, एक सोच डेवलप की गई थी, और इसी से जो है लॉर्ड विलियम बेंटिंक को जो है सहूलियत हुई और वो जो है बंगाल में सती एक्ट लाने में कामयाब हुए। तो अठारह सौ उनतीस में कामयाबी मिलती है, और कहां पे? सबसे पहले बंगाल में। बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था उसमें? बंगाल में जो है Lord William Bentinck, Lord William Bentinck, Bentinck के द्वारा जो है सती एक्ट लाया गया, सती विनियम, सती विनियम लाया गया और सबसे पहले इसे बंगाल में ही लागू किया गया था, क्योंकि जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक है वो बंगाल का गवर्नर जनरल था। देखिए अभी भारत का गवर्नर जनरल ये नहीं था, ये तो 1833 के चार्टर एक्ट में आएगा। तो सबसे अगर उस समय ये भारत का गवर्नर जनरल होता तो इसके द्वारा बनाया गया विनियम तुरंत पूरे भारत में लागू हो जाता, लेकिन उस समय ये बंगाल का गवर्नर जनरल था। हालांकि बंगाल के गवर्नर जनरल के ही अधीन मुंबई और मद्रास की प्रेसिडेंसी भी थी, लेकिन उसमें थोड़ा सा विलंब हुआ। 1823 में इसे जो है मद्रास और बंबई के क्षेत्र में भी लागू कर दिया गया। बंबई क्षेत्रों में, सभी क्षेत्रों में ब्रिटिश जितना भी था सब कहीं मद्रास बंबई के क्षेत्रों में लागू किया गया, इसी को लागू किया गया। तो आप कह सकते हैं कि अठारह में लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा जो सती विनियम लाया गया, यानी सती एक्ट, जिसमें सती प्रथा को खत्म किया गया, इसको आप लिख सकते हैं समाप्ति के लिए, समाप्ति, सती प्रथा के विरोध में जो एक्ट लाया गया उसको खत्म करने के लिए वो बंगाल में पहले लागू किया गया, फिर अन्य क्षेत्रों में भी लागू किया गया। और इसमें जो किस भारतीय का सबसे ज्यादा सहयोग रहा है तो राजा राम मोहन राय का सहयोग इसमें आता है। इसके बाद में इन्होंने एक अखबार भी निकाला, इसके बाद में इन्होंने अखबार एक निकाला, मिरातुल अखबार, जो पांचवें नंबर पे आप नोट करेंगे वो है मिरात उल अखबार। मिरातुल अखबार का मतलब है बुद्धि का दर्पण। अगर इसका हिंदी में अनुवाद करें तो बुद्धि का दर्पण इसका मतलब होता है, जिसमें इन्होंने सच में जो है दर्पण दिखाने की कोशिश की है समाज को, मिरातुल अखबार। और ये फारसी में था। ये किस भाषा में था? ये था फारसी में। इसमें आप नोट करेंगे ये प्रथम फारसी अखबार था, प्रथम फारसी अखबार जो भारती के द्वारा संपादित किया जाने वाला पहला अखबार भारत में प्रकाशित हुआ फारसी भाषा में, जो है मिरातुल अखबार। इसके अलावा कुछ और भी चीजों को आपको जानना है, कुछ और पत्र पत्रिकाएं पुस्तकें जो हैं वो राजा राम मोहन राय से संबंधित हैं, उसमें आप नोट कर लीजिए। जैसे प्रज्ञा का चांद, इन्होंने एक पत्र निकाला था प्रज्ञा का चांद, प्रज्ञा का चांद। और इन्होंने जो है बंगला व्याकरण का संकलन किया था, यानी बांग्ला व्याकरण। सब क्वेश्चन पूछे गए हैं, सब आपसे पूछे भी जा सकते हैं। बांग्ला व्याकरण का संकलन इन्होंने पुस्तक निकाली थी, उसमें व्याकरण संबंधी सभी ज्ञान था। और उपनिषदों का इन्होंने बांग्ला में अनुवाद किया था। उपनिषदों का, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उपनिषदों का बांग्ला में अनुवाद। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है किसने जो है बांग्ला में उपनिषदों का अनुवाद किया था, तो वो आंसर होगा आपका राजा राम मोहन राय ने उपनिषदों का अनुवाद किया था। और वेद मंदिर नाम का भी इन्होंने एक पत्र निकाला था, वेद मंदिर, जिसमें ये वेदों से संबंधित जो अच्छी चीजें थी वो लोगों तक पहुंचाने का काम करते थे। वेद मंदिर, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और हिंदू धर्म में उत्तराधिकारों के नियम के संबंध में एक पुस्तक इन्होंने लिखी थी, तो वो भी आप नोट कर लें। हिंदू धर्म, हिंदू उत्तराधिकार, उत्तराधिकार नियम, इसकी जो है इन्होंने एक पुस्तक प्रकाशित की थी, हिंदू उत्तराधिकार नियम, जिसमें इन्होंने स्त्रियों को भी जो है उत्तराधिकार में शामिल करने के लिए बात उठाई थी। तो इस प्रकार से हर एक मैगजीन, हर एक पत्र या पुस्तक इनकी कुछ न कुछ क्रांतिकारी विचार से जो है सजी होती थी। ऐसा नहीं सिर्फ ये अखबार निकालते थे, वो किसी उनका एक उद्देश्य होता था। जैसे कि तुहाफत मुल जैसे कि तुहाफत उल मुआविद्दीन में इन्होंने फारसी में मूर्ति पूजा का बहुत प्रबल विरोध किया था और एकेश्वरवादियों को जो है इन्होंने समर्थन दिया था। प्रिसेप्ट ऑफ गॉड में इन्होंने ईसाई मिशनरी आडंबर का विरोध किया था। ब्रह्मकल मैगजीन इन्होंने अंग्रेजी भाषा के समर्थन में निकाली थी, अंग्रेजी भाषा में इसमें जो है लेख निकलते थे। जैसे कि संवाद कौमुदी बंगाली में था साप्ताहिक, और इसमें इन्होंने सामाजिक बुराइयों का भरपूर विरोध किया और सती प्रथा को जो समाप्त करने में संवाद कौमुदी का जो है बहुत बड़ा योगदान है। चाहे आप राजा राम मोहन राय को कहिए, चाहे ब्रह्म समाज को कहिए, विचारधारा एक ही है। इसके बाद इन्होंने जो है मिरातुल अखबार बुद्ध का दर्पण निकाला, जो फारसी में सबसे पहला अखबार था। प्रज्ञा का चांद, बंगाल की व्याकरण का संकलन, उपनिषदों का बंगला में अनुवाद और हिंदू उत्तराधिकार के नियमों की पुस्तक, ये सभी चीजें इन्होंने जो है पत्र पत्रिकाओं के माध्यम से समाज में जागरूकता पैदा करने की कोशिश की। अब इसके बाद जो सबसे प्रमुख चीज आती है इनकी संस्थाएं, कौन कौन सी संस्थाओं की इन्होंने स्थापना की थी, इन सभी पे अलग अलग से शॉर्ट आंसर क्वेश्चन भी बनेंगे और आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तो निकलेंगे ही। तो इसका एक स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए, फिर हम संस्थाओं की बात करेंगे और यूरोप यात्रा के विषय में चर्चा करेंगे। अब हम बात करते हैं संस्थाएं, इनकी जो संस्थाएं हैं, जो स्थापनाएं इन्होंने की हैं उसकी हम बात करते हैं। तो सबसे पहला नाम जो आता है वो आत्मीय सभा। आत्मीय सभा की स्थापना जो है सबसे पहली इनकी संस्था है आत्मीय सभा। इसको जो है 1814-15 में इन्होंने स्थापित किया था। स्थापना हुई थी 1814 और 15 में। क्या थी आत्मीय सभा? आत्मीय सभा जो है वो दार्शनिक विचार के लोगों की सभा थी। ये क्या थी? ये दार्शनिक विचारधारा, विचारों के व्यक्तियों की सभा थी ये। सबसे पहले यही सभा जो है स्थापित की गई थी, दार्शनिक विचारों के व्यक्तियों की सभा थी। क्या होता था इसमें? इसमें जो है हर एक धर्म वर्ग से संबंधित जो बुद्धिजीवी वर्ग के लोग होते थे वो साथ में बैठते थे और अपने अपने धर्म के समाज के जो है इसमें क्या होता था, इसमें धार्मिक और सामाजिक सामाजिक चिंतन होता था। ये दार्शनिकों का था, बुद्धिजीवियों की सभा थी ये। तो इसमें बुद्धिजीवी लोग बैठते थे और अपने धर्म और समाज में फैली हुई बुराइयां, अच्छी चीजें, बुरी चीजें, इन पे चिंतन किया जाता था ताकि जो है उनको सुधारा जा सके। तो आत्मीय सभा की स्थापना राजा राम मोहन राय का पहला जो है एक संस्था थी 1814 और 15 में। इन्होंने जो है 1803 से लेकर के 1814 तक जो है कंपनी में दीवान के पद पे काम किया था। कौन सी company? British East India company में दीवान थे ये। वहां पे ये दीवान थे जॉन डिग्बी के, और वहीं से इन्होंने जो है ईसाई धर्म और अंग्रेजी शिक्षा को भी बहुत जो है नजदीकी से, बारीकी से समझा था। और फिर उसके बाद जो है 1814-15 में इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की, अपने धर्म में, अपने समाज में चीजों को, अच्छी चीजों को, आधुनिक चीजों को लाने के लिए। और इसके, इसमें जो है आत्मा, आत्मा की अमरता को भी प्रसारित किया गया। इसमें जो कहा गया वो आत्मा की अमरता, उसकी नास्वरता जो है उसका प्रचार प्रसार किया गया इसके द्वारा, प्रचार प्रसार। तो ये आत्मीय सभा थी। दूसरी जो इनकी स्थापना है वो है हिंदू कॉलेज, बहुत फेमस है हिंदू कॉलेज। हिंदू कॉलेज की स्थापना इन्होंने 1817 में की थी। हिंदू कॉलेज 1817 में जो हिंदू कॉलेज आता है उसकी स्थापना जो है डेविड हेयर की सहायता से, डेविड हेयर की सहायता से, ये एक डच व्यक्ति था डेविड हेयर, इसकी सहायता से 1817 में हिंदू कॉलेज, ये कॉलेज था कलकत्ता में, कहां पे? कलकत्ता में स्थापित किया गया। और ये हिंदू कॉलेज में आधुनिक शिक्षा दी जाती थी। यहां पर क्या था? आधुनिक शिक्षा, यानी इंग्लिश, सभी चीजें, भारतीय भी और इंग्लिश भी। ऐसा नहीं है कि सिर्फ वेद पुराण ही पढ़ाए जाएंगे, आपको आधुनिक शिक्षा यानी अंग्रेजी शिक्षा का समर्थन करता था ये कॉलेज। अंग्रेजी शिक्षा यहाँ पे दी जाती थी, आधुनिक विषय पढ़ाए जाते थे, अंग्रेजी शिक्षा। और 1855 तक ये हिंदू कॉलेज रहा और इसके बाद 1855 में प्रेसिडेंसी कॉलेज, प्रेसिडेंसी कॉलेज, यही बाद में जो है प्रेसिडेंसी कॉलेज बन गया और वर्तमान में इसको प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय के रूप में आप जानते हैं। वर्तमान यानी आज के समय में यह क्या है? यही है प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय, बाद में इसे विश्वविद्यालय का दर्जा दे दिया गया है अब। तो प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय बन गया कब? 1855 में ये प्रेसिडेंसी कॉलेज बना और इसमें वर्तमान में ये प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय बना है। शायद मैं क्लियर नहीं हूं, लेकिन आप देखिएगा शायद ये 2010 में है। आप इसे जरा कंफर्म करके हमें बताइएगा, 2010 में ही शायद इसे विश्वविद्यालय का दर्जा दिया गया है। बट ये फैक्ट आप नोट ना करिएगा, मैं स्वयं में कंफर्म नहीं हूं कि 2010 में हुआ या 11 या कब हुआ है। तो प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय का दर्जा इसे कमेंट करके, अगर किसी स्टूडेंट को, किसी व्यक्ति को अगर ये नॉलेज है कि ये प्रेसिडेंसी कॉलेज, प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय कब बना, तो आप ये जरा हमें गूगल सर्च करके या बताइएगा कमेंट करके। तो 2010 में शायद तो ये प्रेसिडेंसी विश्वविद्यालय के रूप में जाना जाता है। इसके बाद इन्होंने कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की। क्या किया? कलकत्ता यूनिटेरियन यानी एकता, यूनिटेरियन कमेटी सभा, कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की थी 1821 में। देखिए धड़ाधड़ एक लाइन से आत्मीय सभा, फिर हिंदू कॉलेज, उसके बाद कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी, और इसमें जो है एकेश्वरवादी समर्थक थी ये संस्था। ये क्या थी? एकेश्वरवाद की समर्थक। हर एक संस्था का उद्देश्य था, एक उनका एक उद्देश्य होता था, एक लक्ष्य होता था। तो एकता जो है, एकता के लिए इन्होंने हर धर्म के समाज की एकता के लिए एक सभा जो है कलकत्ता यूनिटेरियन कमेटी की स्थापना की थी, जो एकेश्वरवाद पर आधारित थी, यानी ईश्वर एक है, हर एक धर्म हर एक समाज को बराबर का दर्जा दिया जाना चाहिए। 1822 में Anglo Hindu college, Anglo Hindu college, Anglo Hindu college यानी यहां पर जो है हिंदू धर्म भी, यानी हिंदुस्तानी जो धर्म है उसकी भी शिक्षा दी जाएगी, हिंदू धर्म प्लस अंग्रेजी या आप कह सकते हैं पाश्चात्य जो शिक्षा है, दोनों हिंदू धर्म से संबंधित शिक्षाएं और अंग्रेजी जो है वो शिक्षाएं, दोनों प्रकार की शिक्षाएं, इंग्लिश मीडियम भी था और यहाँ पे वेद और जो प्राचीन संस्कृति थी उसकी भी शिक्षा दी जाती थी। तो इसका नाम था एंग्लो हिंदू कॉलेज, यानी दोनों का मिला जुला रूप। एंग्लो हिंदू कॉलेज की जो बिल्डिंग है उसका जो वास्तुशास्त्र भी है वो भी जो है वो चर्च और भारतीय जो कला है उसको मिला करके बनाया गया था। तो एंग्लो हिंदू कॉलेज की स्थापना की और इसके बाद में जो है इन्होंने वेदांत कॉलेज 1825 में वेदांत कॉलेज की स्थापना की। वेदांत कॉलेज, देखिए कितनी स्थापनाएं, जब भी आप पढ़ेंगे तो raja ram mohan roy को ऐसे ही नहीं आधुनिक भारत का जनक कहा जाता है, ऐसे इनको नहीं कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आधुनिक भारत के जनक हैं ये। तो ऐसे ही उपनाम इनको नहीं दे दिया गया सिर्फ शब्दों के दृष्टिकोण से। आप देख रहे हैं कितने पत्र पत्रिकाएं जो समाज सुधार के लिए इन्होंने निकाली, कितने स्कूल कॉलेज और संस्थाएं इन्होंने स्थापित की हैं। तो वेदांत कॉलेज की स्थापना इन्होंने की 1825 में, और इसके बाद जो स्थापना इनकी है सबसे महत्वपूर्ण वो है ब्रह्म समाज, जिसके लिए इनको याद किया जाता है। तो ब्रह्म समाज आया 20 अगस्त 1828 में आता है ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज की स्थापना जो है 1828 में होती है, और 1828 में जो ब्रह्म समाज स्थापित हुआ था उसके कई उद्देश्य थे। एक खास करके तो इसका उद्देश्य था धार्मिक सुधार और सामाजिक सुधार, दोनों चीजों के लिए इसको याद किया जाता है और दोनों ही कार्य ये बखूबी करता था। तो धार्मिक सुधार में इनकी क्या विचारधारा थी? धार्मिक सुधार में ये जो है पाखंड, आडंबर का विरोध करते थे। पाखंड, आडंबर, पुरोहितवाद, पुरोहितवाद, कर्मकांड आदि बुराइयों का विरोध, आदि का विरोध, यानी इन चीजों को सुधारने के लिए यह कार्य करता था ब्रह्म समाज। और सामाजिक सुधार में जैसे कि सामाजिक बुराइयां, सामाजिक बुराइयां, जितनी भी सामाजिक बुराइयां थी, सामाजिक बुराइयों का विरोध एवं आधुनिक शिक्षा का समर्थन भी करता था ये। शिक्षा का समर्थन पीछे विचारधारा में हम पूरा डिस्कस भी कर चुके हैं, कौन-कौन सी चीजों का जो है समर्थन था, कौन-कौन सी चीजों का विरोध था, वही सब आपको यहाँ पे नोट डाउन कर देना है कि अगर ब्रह्म समाज की भूमिका के विषय में कोई प्रश्न आता है कि भारत के सामाजिक एवं धार्मिक सुधार के आंदोलन में ब्रह्म समाज की भूमिका पर चर्चा कीजिए या raja ram mohan roy की भूमिका पर चर्चा कीजिए, तो ब्रह्म समाज का उल्लेख आपको करना है। और वहां पर धार्मिक सुधार में हम पीछे भी आपको विचारधारा में अभी बता चुके हैं, सामाजिक सुधार में सामाजिक किन किन बुराइयों का ये समर्थन करते थे, कौन कौन सी चीज का विरोध और कौन कौन सी चीज का समर्थन करते थे, वो सब आपको इसमें ला करके रख देना है। और इन्हीं के प्रयासों से जो है अठारह सौ उनतीस में जो है सती एक्ट आया और सती प्रथा का उन्मूलन किया गया। ये भी जो है एक इनकी उपलब्धि है। तो इस प्रकार से आप देखते हैं कि ब्रह्म समाज जो है सामाजिक सुधार में, और ये विज्ञान, तर्क, बुद्धि को बढ़ावा देते थे, को बल देते थे कि जब व्यक्ति के पास विज्ञान का ज्ञान होगा, तर्क का ज्ञान होगा, उसकी बुद्धि बढ़ेगी तो वो स्वयं से ही सामाजिक कुरीतियों से बचने का प्रयास करेगा। और इन्हीं के प्रयासों से आप जो है इसमें पूरा डिटेल में आप लिखेंगे कि सती प्रथा का अंत किया, सती प्रथा का उन्मूलन हो सका कानूनी तौर से। बहुत सी बुराइयां जो है समाज में व्याप्त थी, उनका उन्मूलन हुआ सामाजिक तौर से, और सती प्रथा जो है कानूनी रूप से जो है विलियम बेंटिंक के द्वारा इनके प्रयासों से ही उन्मूलित हो गई। तो इस प्रकार से ब्रह्म समाज का योगदान जो है बहुत ज्यादा रहा है। अब हम बात करेंगे इनकी यूरोप यात्रा के विषय में। यूरोप यात्रा से भी कई क्वेश्चन यहाँ पर बन करके आते हैं। तो इनकी यूरोप यात्रा, यूरोप यात्रा, यूरोप यात्रा जाने से पहले 1800 जब ये ब्रह्म समाज स्थापित हुआ तो इन्होंने एक डीड कर दिया था। यहाँ ब्रह्म समाज में इन्होंने इसमें जो ब्रह्म समाज का जो पत्र था उसमें एग्रीमेंट था या जो भी था इनका पूरा बायोडाटा, उसमें पहले ही लिख दिया गया था कि इनके बाद में यानी राजा राम मोहन राय की मृत्यु के बाद, मृत्यु के बाद दो लोगों को इन्होंने नामित किया था कि जो ब्रह्म समाज का संचालन करेंगे। क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि ब्रह्म समाज का संचालन राजा राम मोहन राय की मृत्यु के बाद किसने किया था, तो वो दो व्यक्ति जो है वो राजा राम मोहन राय के द्वारा ही पहले ही नामित कर दिए गए थे जब ब्रह्म समाज का डीड लिखा गया था 1830 में, तभी यानी 1830 में इसका जो बनाया गया डीड उसी में लिख दिया गया था। तो इसमें जो है महर्षि दो लोगों को नामित किया था, महर्षि द्वारिका नाथ टैगोर, महर्षि द्वारिका नाथ टैगोर और पंडित रामचंद्र विद्या बगीस, पंडित रामचंद्र विद्या वगीस, पंडित रामचंद्र विद्यावागीश एवं महर्षि द्वारिकानाथ टैगोर को पहले ही राम राजा राम मोहन राय के द्वारा नामित कर दिया गया था कि ये ब्रह्म समाज का संचालन हमारी मृत्यु के बाद करेंगे। और यूरोप की यात्रा इनकी अंतिम यात्रा थी, इसी में इनकी मृत्यु हो गई थी। ये जो है मुगल सम्राट, क्या थी इनकी यूरोप यात्रा? मुगल सम्राट अकबर द्वितीय, अकबर सेकंड के पेंशन के मामले को लेके गए थे ये। पेंशन का मामला, देखिए, जब इतना सामाजिक कार्य इनका चल रहा था तो इनकी पॉपुलैरिटी धीरे धीरे मुगल सम्राट तक भी पहुंच गई थी कि ये व्यक्ति जो है वो भारत में तो प्रभावशाली हैं भी, यूरोप तक इनकी धमक है, यूरोप के लोग भी इनसे प्रभावित हैं। तो अकबर द्वितीय को लगता था कि उनकी पेंशन कम है, तो उस पेंशन के मामले को यानी उसको बढ़वाने के लिए याचिका लेकर के इनको राजदूत बना करके राजा राम मोहन राय को जो है विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा गया था। मामला लेकर कहां गए थे? ये गए थे विलियम चतुर्थ, फोर्थ, विलियम चतुर्थ के पास गए थे, के पास गए ये 1831 में। 1831 में जो है राजा राम मोहन राय मुगल सम्राट अकबर द्वितीय के पेंशन का मामला लेकर के, इनकी पेंशन कम थी, विलियम चतुर्थ के दरबार में ये गए 1831 में। कहा? इंग्लैंड, यानी ब्रिटेन, इंग्लैंड वहां पर जाते हैं और इनको इसी समय चूंकि अपना राजदूत बना करके भेजते हैं तो यहीं पर जो है राजा की उपाधि जो है अकबर द्वितीय के द्वारा दी गई थी। राजा की उपाधि 1831 में इन्हीं अकबर द्वितीय के द्वारा जो है राजा की उपाधि राजा राम मोहन राय को दी गई थी, क्योंकि कहा गया कि चूंकि मुगल सम्राट के दूत बनकर के जा रहे हैं विलियम, तो कोई छोटे मोटे आदमी नहीं है, इनको हम राजा बना करके भेज रहे हैं। तो इनको कहा गया था कि आप राम मोहन राय नहीं हैं, आप हैं राजा राम मोहन राय। तब जाकर के जो है विलियम फोर्थ के दरबार में ये पहुंचे। हालांकि वहां पर इसका कोई बहुत अच्छा निष्कर्ष नहीं निकल सका और वहीं पर मस्तिष्क ज्वर से, मस्तिष्क ज्वर, बुखार आ गया था दिमागी, मस्तिष्क ज्वर से इनकी मृत्यु हो गई राजा राम मोहन राय की 1833 में। कहां पे? अभी मैं आपको ऊपर भी बता चुका हूं, ब्रिस्टल में, ब्रिस्टल लंदन, ब्रिस्टल में ही जो है इनकी मृत्यु 1833 में हो गई थी और वहीं पे इनकी कब्र बनाई गई, वहीं पे इनकी जो है मूर्ति भी स्थापित की गई बाद में। तो इस प्रकार से बंगाल से लेकर के ब्रिस्टल तक की धमक जो है राजा राम मोहन राय की देखने को मिलती है। न केवल भारतीय समाज एवं धर्म इनसे प्रभावित था, बल्कि यूरोप के लोग भी, बुद्धिजीवी लोग भी इनके विचारों से प्रभावित थे और वहां भी इनको बहुत सम्मान दिया जाता है। आज भी यूरोप की लाइब्रेरीज में, यूरोप के साहित्य में इनका नाम उल्लेखनीय रूप में देखा जा सकता है। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और क्लास में, जब हम देखेंगे कि इनकी मृत्यु के बाद में किस प्रकार से ब्रह्म समाज आगे बढ़ता है और फिर ब्रह्म समाज में बंटवारा हो जाता है। यहाँ पर केशव चंद्र सेन और द्वारिकानाथ टैगोर, रामचंद्र विद्यावागीश, इन सबके द्वारा ब्रह्म समाज को आगे कैसे संचालित किया गया और क्या-क्या चीजें हुई उस पर हम चर्चा करेंगे। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।